डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो में। तो बच्चों, जब हमारा देश गुलाम होने से पहले बहुत ही समृद्ध देश हुआ करता था, जिसके कारण इसे सोने की चिड़िया कहा जाता था। विदेशी लोग जो यहाँ पे आते थे और यहाँ की संपन्नता को देखते थे, फिर वही वहाँ पे जब अपने देश जाते थे तो अपने देशवासियों को यहाँ की बातें कहकर सुनाते थे और वे यहाँ आने के लिए ललचाते थे। तो आइए देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये क्लास फाइव का एसएसटी बुक है, चैप्टर टू है और इस चैप्टर का नाम है यूरोपीय व्यापारियों का भारत पर आक्रमण। तो यहाँ पे भारत पर उन लोगों ने कब कब आक्रमण किया था और कौन कौन लोग थे, तो उसके बारे में दिया हुआ है। हम लोग इसको संक्षिप्त में पढ़ के देखते हैं। भारतीयों ने लगभग एक हज़ार वर्ष तक विदेशी आक्रमणों का डट कर सामना किया। विदेशी आक्रमणकारियों को परास्त किया। मुगल शासनकाल में एक नए प्रकार का आक्रमण हमारे देश पर होना प्रारंभ हुआ। तो मुगल शासनकाल हमारे देश में आठ सौ साल तक चला था, लेकिन फिर भी हमारा देश उस समय गरीब नहीं हुआ था। इसके पीछे कारण यह है कि यहाँ का धन कहीं बाहर नहीं जा रहा था, यहाँ का जो धन था वो हमारे देश में ही था। तो यही कारण जो है हमारा देश उस समय भी समृद्ध था। हजारों किलोमीटर दूर यूरोप में भारत की समृद्धि की कहानियाँ लोग सुनाते थे। तो वहाँ तो उन लोग जानते नहीं थे, लेकिन सिर्फ उन्हें ये पता था कि एक देश है, हिंद देश है, जहाँ के लोग काफ़ी सुखी संपन्न हैं। तो वे लोग इसकी कहानियाँ सुनाया करते थे अपने देश में। अतः वे वहाँ से व्यापार के लिए आने लगे। इन व्यापारियों को भारत में खाद्यान्न, मेवे, जड़ी बूटियाँ, वस्त्र आदि अपने देश में ले जाकर बेचने में बहुत लाभ होने लगा। अतः यूरोप के विभिन्न देशों से व्यापारी आने लगे। तो उन सभी देशों में इस तरह की चीज़ें उपलब्ध नहीं था और यहाँ पे कम कीमत में उन लोगों को मिल जाया करता था और वही चीज़ों को वे अपने देश में ले जाकर के अधिक कीमत में बेचते थे तो उन्हें अधिक लाभ होता था। तो ज़्यादातर वहाँ के लोग जो है हमारे देश में व्यापार करने के लिए आने लगे। सर्वप्रथम पुर्तगाल के व्यापारी आए। पुर्तगाल के निवासी वास्को डी गामा, जो यहाँ पे पिक्चर दिया हुआ है, ये वास्को डी गामा का पिक्चर है, नामक एक नाविक ने समुद्र एक नाविक ने भारत में समुद्री मार्ग से आने के रास्ते का पता लगाया और यहाँ की संपदा के किस्से अपने देश में सुनाए। और वास्को डी गामा जो था उस समय लोग आया करते थे थल मार्ग से, मतलब ज़मीन मार्ग से आया करते थे। तो ये जो है आने के लिए कोई सोचा कि कोई उपाय ऐसा निकले कि वहाँ पे पहुँचा जा सके। वे नाव में चलते रहे, काफ़ी दिनों तक, महीनों तक चलते रहे और समुद्र के मार्ग से जो है भारत का रास्ता निकाल लिया। तो वे पहुँचे यहाँ पे और यहाँ की समृद्धि को देखे और फिर यहाँ से जाने के बाद अपने देश में हमारे देश की कहानी सुनाए। तब पुर्तगाली व्यापारी भारत के पश्चिमी तट पर, जहाँ आज गोवा प्रदेश है, आकर बस गए। तो जब ये यहाँ की बातों को अपने देश के वासियों को सुनाए तो वहाँ से बहुत सारे लोग आए और फिर वे गोवा, जो आज के जगह में गोवा प्रदेश है, वहाँ पे आकर उन लोग बस गए थे। वहाँ उन्होंने अपनी बस्तियाँ भी बनाई। वे एक बहुत सारे लोग वहाँ से जब आ गए तो उन लोगों का एक बस्ती बन गया और वहीं पे वे रहने लगे। इसके बाद हॉलैंड के डच व्यापारी आए, परंतु वे सफलता प्राप्त नहीं कर और वापस चले गए। तो डच आए हॉलैंड से, लेकिन वे यहाँ पे उसके लिए उपयुक्त वातावरण नहीं था, वे लोग यहाँ पे नहीं रुक सके।
इसके पश्चात आज से लगभग 400 वर्ष पूर्व अपने देश में व्यापार करने के लिए अत्यंत चालाक अंग्रेज व्यापारी आए। 400 वर्ष पूर्व, मतलब बहुत पहले ही उन लोग यहाँ पे आ गए थे। उन्होंने भारत में आकर यहाँ की संपूर्ण स्थिति का गहन अध्ययन किया और योजना बनाई। अब उन लोग तो काफ़ी शातिर दिमाग के थे, तो इसीलिए उन लोग के मन में कुछ और चल रहा था, इसीलिए पूरे देश में उन लोग घूम घूम कर देखने लगे कि यहाँ की क्या स्थिति है और यहाँ किस प्रकार से व्यापार किया जा सकता है। इंग्लैंड की सरकार से अनुमति लेकर उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी नामक एक कंपनी बनाई। अब यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी, इस तरह की आज भी कई सारी कंपनियाँ हैं हमारे देश में जो विदेशी कंपनी है, लेकिन नाम उसका इस तरह से रखा जाता है जैसे इंडिया मिला हुआ रहता है, हिंदुस्तान लीवर, और इस तरह का जो कंपनी है हिंदुस्तान नाम रख दिया, हिंदुस्तान का वो नहीं है, लेकिन यहाँ का जो है पब्लिक को गुमराह करने के लिए इस तरह की नाम रखा जाता है। इसी तरह से उन लोग पहले से ही ये नाम रखते आ रहा है ईस्ट इंडिया कंपनी। इंडिया यहाँ जुड़ा हुआ है, इसका मतलब ऐसा लगेगा कि ये इंडिया का कंपनी है। इस तरह से लोग भ्रमित हो जाते हैं। इसी कंपनी को बनाया और यहाँ पे व्यापार करने लगे। तत्कालीन मुगल बादशाह जहांगीर की अस्वस्थ पुत्री को कंपनी के डॉक्टर के इलाज से लाभ हुआ। तो उस समय, जिस समय वो लोग आए थे अंग्रेज लोग, उस समय यहाँ के बादशाह जहांगीर थे। तो उसकी पुत्री का, उसकी बेटी का किसी तरह का कोई समस्या थी, मतलब अस्वस्थ थी, तो जिसके कारण वो इलाज करवाए अंग्रेज़ों से, और अंग्रेज़ों से इलाज कराने से उसको फ़ायदा हुआ। बादशाह ने प्रसन्न होकर कंपनी को गुजरात के सूरत नगर में अपनी कोठी बनाने की अनुमति दे दी। धीरे धीरे उन्होंने बम्बई, कलकत्ता आदि अनेक स्थानों पर अपने केंद्र बना लिए। अब व्यापार के नाम से वे लोग कई जगह केंद्र बना लिए। एक जगह सूरत तो उन्हें मिला था, उसके बाद कलकत्ता, बम्बई और कई जगह में बना लिए। इन व्यापार केंद्रों की रक्षा के नाम पर उन्होंने सेना बना ली। अब उन लोगों ने चालाकी किया कि हमारी इतनी बड़ी संपत्ति यहाँ पे है तो इसको हम रक्षा कैसे करेंगे, तो उसके लिए सेना रख लिया गया। तो उस समय तक जो है हमारे देश में जितने भी राजा महाराजा लोग थे उन लोगों ने विशेष ध्यान नहीं दिया, क्योंकि उस समय अपने राज्य को ही वे लोग देखते थे, पूरे देश पे शासन करे ऐसा उन लोगों का मत नहीं था। वे एक दूसरे से लड़ते रहते थे। सेना के साथ साथ आधुनिक अस्त्र शस्त्र भी एकत्र कर लिए। भारत में उस समय छोटे छोटे राज्य थे। यहाँ पे वैसे ही बतलाया जा रहा है कि इंडिया तो था, लेकिन सभी छोटे छोटे राज्य जो है एक दूसरे से बटे हुए थे। उनमें आपस में संगठन नहीं था। राजा व नवाब अपने स्वार्थ में लगे थे। अंग्रेजों ने धीरे धीरे चालाकी से इस फूट का लाभ उठाया। जब अंग्रेज लोग देखे कि इन लोग एक दूसरे से मिले हुए नहीं, इन लोगों को तोड़ना काफ़ी आसान है, तो एक दूसरे से उन लोगों ने लड़वा दिया। एक राजा को दूसरे राजा से, नवाब जो थे उन लोगों को लड़वा दिया। इस तरह से वो अनेक राजाओं व नवाबों को अपने अधीन कर लिया। छत्रपति शिवाजी के काल तक अंग्रेजों की दाल न गल सकी। उसके बाद उन्होंने सन 1805 तक भारत के पूर्वी तट पर पूरा अधिकार कर लिया था। अब जब तक शिवाजी उस समय थे, मराठा साम्राज्य की स्थापना किए थे, तो जब तक वे थे तब तक अंग्रेज़ों की हिम्मत नहीं थी कि वे इस तरह की कोई धूर्त वाला कदम, चालाकी वाला कदम उठा सके, क्योंकि शिवाजी को पता चल गया था और वे किसी भी तरह उन लोगों को अपने ऊपर हावी नहीं होना देना चाहते थे, और ऐसा हुआ भी नहीं। लेकिन शिवाजी का उम्र होने के बाद जब उनकी मृत्यु हो गई उसके बाद जो है उन लोग अपना जाल फैलाना शुरू किए हिंदुस्तान में। तो 1805 तक भारत के पूर्वी तट पर पूरा अधिकार कर लिए थे। मराठा मंडल छिन्न भिन्न हो गया। तो, तो मराठा मंडल जो शिवाजी ने मराठा साम्राज्य की नींव रखी थी वही मराठा मंडल थे। तो शिवाजी के जाते ही मराठा मंडल भी छिन्न भिन्न हो गया। अंग्रेजों के कुछ समय के बाद ही फ्रांसीसी व्यापारी भी इस देश में आए। उन्होंने भी इस स्वर्ण भूमि पर अपना व्यापार फैलाया। तो अंग्रेज जिस समय आए थे उस समय कुछ समय बाद जो है फ्रांसीसी भी आ गए, फ्रांस के जो लोग थे। पांडिचेरी में अपनी बस्तियां बनाई। फ्रांसीसी व्यापारियों ने भी अपनी सेना गठित कर ली। कभी-कभी फ्रांसीसियों और अंग्रेजों में लड़ाई भी हो जाती थी, परंतु अंग्रेज अधिक चालाक और तेज थे, इसलिए फ्रांसीसी अधिक नहीं बढ़ सके। वहाँ पे दोनों ही विदेशी थे, तो फ्रांसीसी अंग्रेज, अब उन दोनों में झड़प हो जाती थी। कभी-कभी उन लोगों में युद्ध हो जाता था, फाइट हो जाता था। लेकिन अंग्रेज लोग काफ़ी चालाक होने के कारण फ्रांसीसियों को उन, उन लोगों ने बढ़ने नहीं दिया। अंग्रेजों ने एक एक कर यहाँ के राजाओं को आपस में लड़ाकर उनमें फूट डालकर लाभ उठाया और भारत के बहुत बड़े भूभाग पर अपना राज्य स्थापित कर लिया। ईस्ट इंडिया कंपनी के राज्य की राजधानी कोलकाता बनाई गई। उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी तो समुद्र तरफ से आना जाना उसका रहता था, इसीलिए कोलकाता को उन लोगों ने राजधानी बना लिया। इस प्रकार वर्षों तक विदेशी आक्रमणकारियों से टक्कर लेने वाला भारत अंग्रेजों के पराधीन हो गया, परंतु लोगों के मन में परतंत्रता का कष्ट था और देश की स्थिति से वे दुखी भी थे। धीरे धीरे भारत के राजा महाराजाओं, नवाबों, सेना तथा जनता में अंग्रेजों के खिलाफ असंतोष बढ़ने लगा। तो यहाँ पे लंबे समय से जब ऐसा स्थिति बना रहा, राजाओं को एक दूसरे राजा से लड़ाते रहे, तो उन लोगों ने इसका पूरा लाभ उठाया और भारत के बहुत बड़े क्षेत्र पे ये जो है अपना आधिपत्य जमा लिया और अंततः जो है पूरा भारत उसके पराधीन हो गया। लेकिन यह पराधीनता हमारे देश के लोगों के लिए, हिंदुस्तानियों के लिए यह कष्टकर था। वे परतंत्र नहीं रहना चाहते थे, कभी भी किसी दूसरे के अधीन रहे नहीं थे और धीरे धीरे उन लोगों में सभी में असंतोष की भावना बढ़ने लगी। अपने देश को अंग्रेजों के चंगुल से मुक्त कराने की इच्छा लोगों में तीव्र होने लगी। अंततः विस्फोट हुआ और देश को पराधीनता से मुक्त कराने के लिए प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ। लोगों के मन में अंग्रेजों के प्रति इतना असंतोष बढ़ गया कि सभी ने उसके खिलाफ आंदोलन कर दिया और प्रथम स्वतंत्रता संग्राम उनके खिलाफ हुआ जो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में चला था। और उसके बाद जो है लगातार हमारे देश में कई आंदोलन होते रहे। तो जब तक हमारा देश आज़ाद नहीं हो गया आंदोलन होते रहे और अंततः आज़ाद हो गया। उसके बाद स्वतंत्रता का जन आंदोलन चला जिसमें असंख्य बलिदान हुए और उन्नीस सौ सैंतालीस में देश स्वतंत्र हुआ। देश की स्वतंत्रता के लिए अंग्रेजों से लड़े गए प्रथम युद्ध की कहानी हम आगामी पाठ में पढ़ेंगे। तो अंततः जो है उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हो गया, लेकिन स्वतंत्र होने से पहले अनेक लोगों ने अपना बलिदान दे दिया, उसके बाद ही हमारा देश आज़ाद हो पाया। तो इसी की कहानी आगे चैप्टर में हम लोग को मिलेगा। यहाँ पे बतलाया जा रहा है। यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। यहाँ पे देखते हैं क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। यहाँ पे इसका क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर लिखिए वन नंबर में, और इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए।
क नंबर में ईस्ट इंडिया कंपनी के राज्य की राजधानी कोलकाता में बनाई गई, तो यहाँ पे सिर्फ स्पेलिंग मिस्टेक है। यूरोप के देशों में भारत की, यहाँ भारत की समृद्धि लिखा हुआ है लेकिन यहाँ पे समृद्धि सिर्फ भराएगा, समृद्धि की कहानियाँ लोग सुनते थे। भारत में सर्वप्रथम व्यापारी यूरोप यहाँ लिखा हुआ है, ये सही नहीं है, पुर्तगाल देश से आए थे। अंग्रेज व्यापारी अत्यंत चालाक थे, ये सही है। अंग्रेजों ने राजाओं की आपसी फूट का लाभ उठाया, यहाँ स्वार्थ लिखा हुआ है, तो यहाँ पे इसका मैं आंसर दे दूंगा क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर गलती है। और क्वेश्चन नंबर थ्री, पुर्तगाली व्यापारी भारत के पश्चिमी तट पर बसे, तो यहाँ पे सही है। अंग्रेज सीधे और सरल व्यापारी थे, गलत है, यहाँ पे भी सही दिया हुआ है। मुगल बादशाह जहांगीर ने अंग्रेजों को कोठी बनाने की अनुमति दी, तो ये भी सही है। अंग्रेज एवं फ्रांसीसी व्यापारी आपस में प्यार से रहते थे, गलत है। शिवाजी के शासनकाल तक अंग्रेजों की दाल न गल सकी, ये भी सही है। तो यहाँ पे सही सही गलत जो लगाने वाला है ये बिल्कुल सही है, सिर्फ ये टू नंबर में मिस्टेक है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर दे देता हूँ। ये है चैप्टर इलेवन का क्वेश्चन आंसर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। अंग्रेजों ने राजाओं की किस कमजोरी का लाभ उठाया? अंग्रेजों ने राजाओं की आपसी फूट का लाभ उठाया। अंग्रेजों ने देश के किस भाग पर पहले आधिपत्य जमाया? अंग्रेजों ने देश के पूर्वी तट पर पहले आधिपत्य जमाया। यूरोप के व्यापारी भारत से मुख्य रूप से किन वस्तुओं को ले जाते थे? यूरोप के व्यापारी भारत से मुख्य रूप से खाद्यान्न, मेवे, जड़ी बूटियाँ, वस्त्र आदि ले जाते थे। अंग्रेजों ने व्यापार करने के लिए कौन सी कंपनी बनाई? अंग्रेजों ने व्यापार करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी नामक कंपनी बनाई। पांडिचेरी में किसने अपनी बस्तियां बनाई? पांडिचेरी में फ्रांसीसियों ने अपनी बस्तियां बनाई। क्वेश्चन नंबर टू में रिक्त स्थानों को पूर्ण कीजिए, यहाँ पे डायरेक्ट इसका आंसर दिया हुआ है, आप यहाँ से देखकर इसको भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री सही गलत का निशान लगाने के लिए कहा गया है और यहाँ पे इसका भी डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।